देखिए कितनी प्यारी और खूबसूरत स्लीव की डिज़ाइन है। आप ब्लाउज और सूट में इस डिज़ाइन को बनवा सकते हैं। बहुत ही अच्छा आपका सूट और ब्लाउज़ लगेगा। इस तरह की स्लीव बनाने के लिए सबसे पहले मैंने पाँच इंच की पट्टी को बीच से प्रेस से फोल्ड कर लिया है, जो कि ढाई इंच बची है। और हमें जैसा आपने देखा वीडियो में, स्लीव में आगे जो फ्रिल लगी हुई है, उस फ्रिल को बनाने के लिए पाँच इंच की पट्टी को बीच से दो भाग करना है, प्रेस से तोड़ लेना है और इस तरीके से प्लेटें डाल लेनी है। ठीक है, बराबर से गहरी गहरी प्लेटें पड़ेंगी, तभी हमारी स्लीव की डिज़ाइन अच्छी लगेगी देखने में। एक बराबर से प्लेटों को डालते हुए चलें। बहुत ही सफाई के साथ, प्लेट ऊपर नीचे ना होनी चाहिए। देखिए बहुत ही आराम से और सफाई से प्लेटें पड़ जाती हैं। ठीक है, देखिए ऊपर का कपड़ा हम बराबर लेकर चल रहे हैं ना, नहीं तो प्लेटें इधर उधर भाग सकती हैं। ठीक है, इसी तरीके से दूसरी तैयार कर लेते हैं। बहुत ही आसान और सिंपल तरीका है, आप देखते रहें वीडियो को। यदि आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसी चैनल पर आपको लेडीज़ एंड जेंट्स की कटिंग एंड स्टिचिंग सिखाई जाएगी। देखिए जिस तरीके से धीरे धीरे प्लेटें डालें, उसी तरीके से आप भी प्लेटों को डालें। सफाई और फिनिशिंग के साथ पीस बनता है तो और खूबसूरत दिखता है। आप भी अपने ब्लाउज और सूट में इस तरह की डिज़ाइन बनवा सकते हैं। यदि आप घर पर सीख रहे हैं तो हमारे वीडियो को देखकर सीख सकते हैं। ठीक है, फ्रिल हमारी बन चुकी है। अब हमारे पास ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा बचा हुआ है, इस पे हमें पौना इंच लगभग चौड़ा लूप हमें तैयार करना है। तो इस तरीके से आप अंदाजे से देख लीजिए, है ना। एक मशीन के चापे से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लगभग पौना इंच तक लूप हमारा चौड़ा होना चाहिए। और दोस्तों इसमें लूप बहुत से लगेंगे, आपने देखा होगा थंबनेल में। तो उसके लिए इस कपड़े को हमें जितना कपड़ा है उतने सबके लूप बनाने पड़ेंगे। इसी तरीके से लंबे लंबे चार लूप हमें बनाने हैं। एक्स्ट्रा मार्जिन को कट कर देंगे, ठीक है। इसी तरीके से हमें चार लूप रेडी कर लेने हैं।
एक बात का ध्यान रहे कि सारे लूप एक ही साइज के हों, बराबर के हों, कोई भी लूप आपका चौड़ा या पतला नहीं होना चाहिए। और मशीन पर आप एक कोई अंदाज़ा लगा लें या निशान लगा लें ताकि हमारे लूप सब बराबर रहें। लूप हमारे बन चुके हैं। अब इनको एक तीली की मदद से पलट लेंगे। इस तरीके से तीली लगाकर पलट लीजिए। बहुत ही आसान तरीके से पलट जाते हैं। देखिए, बहुत बहुत ज़्यादा कोई मेहनत का काम नहीं है, बहुत आराम से और हल्के से हाथों से लूप हमारे पलट देंगे। देखिए, इस तरीके से सिरे को पकड़ करके धीरे धीरे लूप, इसी तरीके से जितने लूप बनाए हैं सभी को पलट लेना है। तीन से चार जितने लूप बने हैं सबको पलट लेना है। थोड़ा सा हाथों को संभाल कर करें ताकि हल्का कपड़ा है, कहीं ज़्यादा फोर्स करेंगे तो कपड़ा फट सकता है। ठीक है, अब इन सबको प्रेस लगा लेना है। बराबर से बिठाकर फ्रिल पर और सब पर प्रेस लगा लेना है। आइए डिज़ाइन तैयार करने के लिए पेपर को कट करना है सबसे पहले, और उससे पहले हमें मार्क कर लेना है। दोस्तों, इसमें ढाई इंच की हम लुप की चौड़ाई दिखाएंगे, इसलिए सबसे पहले एक मार्क लगा लेंगे। ठीक है, और यहाँ से हमें ढाई इंच की चौड़ाई एक और मार्क लगाना है। लुप की चौड़ाई हम ढाई इंच की दिखाएंगे। आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, आपके आस्तीन के नाप के ऊपर होगा। ठीक है, इस तरीके से निशान लगा लीजिए। और एक निशान हमें बीच सेंटर में लगाना है, जहाँ पर हमारा लुप का डिज़ाइन आएगा। ये निशान हमारे लग गए हैं। एक्स्ट्रा पेपर को कट कर देंगे। याद रखिए, जितना हमने निशान लगाए हैं उनसे चाप भर एक्स्ट्रा पेपर चाहिए हमें सिलाई का मार्जिन। और जोड़े से आस्तीन है इसलिए हमें साथ नाप लीजिए। देखिए, यहीं तक, इतने ही तक पेपर हमें चाहिए। पेपर को ज़रूर से नाप करके ही कट करें, नहीं तो आपका डिज़ाइन एक्स्ट्रा बन जाएगा, वो वेस्ट में जाएगा। ठीक है, देखिए हमारा बीस सेंटर निशान लगा हुआ है। अब क्या करना है, हमें लुप काटना है। ठीक है, तो लगभग चार से साढ़े चार इंच चौड़ा लंबाई में लुप कटेगा हमारा। देखिए इस तरीके से नाप लेना है, हमें जितना है इससे भी एक्स्ट्रा लेना है।
लुप को लगभग चार से साढ़े चार इंच नाप लीजिए, ठीक है। इस तरीके से निशान लगा ले और सारे लुप एक बराबर कटेंगे। जितना भी कपड़ा है हमारा ये है, लुप हमने बनाए हैं, सारे लुपों को आप एक के ऊपर रख के बराबर से काटते चलिए। देखिए मैं फिर आपको दिखाता हूँ, लगभग साढ़े चार इंच हमारा लुप लंबा है। तो इसी तरीके से सारे लुप जितने हैं कट करने हैं बराबर से, ठीक है। सारे लुप कट कर लीजिए। लुप हमारे कट गए हैं। अब हमें लुप में डिज़ाइन बनाने के लिए बीचों बीच में एक गिठा मारना है। इस तरीके से बीच सेंटर करके देखिए, बीचों बीच में हमें एक गिठा लगा लेना है। गिठा ज़्यादा टाइट ना हो, हल्का ही सही बस फूला हुआ गिठा हो तो दिखने में अच्छा लगेगा। इस तरीके से सारे लूपों में हमें गिठे लगा लेने हैं, ठीक है। बीच सेंटर में, यदि बीच सेंटर में आराम से हल्के हाथों से गिठा लगा लीजिए। इस तरीके से सारे गिठे लगा लेते हैं हम लोग। देखिए सारे लूपों में हमारे गिठे लग चुके हैं। आइए आपको जल्दी से डिज़ाइन बना के दिखाते हैं। अभी एक ही स्लीव हम तैयार करेंगे, काफ़ी लूप इसमें लगेंगे इसलिए एक ही स्लीव बनाते हैं। यदि कम पड़ेंगे तो हम दूसरे में लूप और बना लेंगे। आप चाहें तो लूप को एकदम आपस में सटा कर रख सकते हैं या फिर एक एक चाप की गैपिंग दे सकते हैं, जैसा आपको डिज़ाइन अच्छा लगे बस आप कर सकते हैं। ज़्यादा घना दिखाना चाहते हैं तो आप लूप को आपस में चिपका कर सिल सकते हैं, उससे लूप थोड़े ज़्यादा लगेंगे लेकिन डिज़ाइन भी अच्छी लगेगी। इसमें हम एक एक सूत का गैप देते चलेंगे क्योंकि हमारे पास इतना एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं है जिससे हम लूप को बराबर से सिल सकें। जो बीच सेंटर का निशान लगाया था गिठे को वहीं पर रखना है और आपको बराबर से इस तरीके से निशान के ऊपर सिलाई करते हुए चलना है। बहुत आसान और सिंपल तरीका है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाले समय में और भी इससे बेहतर और अच्छी डिज़ाइन के वीडियो अपलोड होंगे। जल्दी से बेल आइकन्स को दबा लें ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन के द्वारा आपको ये तुरंत मालूम हो कि वीडियो अपलोड हो गया है। देखिए इस तरीके से धीरे धीरे करते हुए हमें सिलाई करनी है।
दोस्तों, इसमें लुप बहुत ज़्यादा लगते हैं और हमारे पास इतना कपड़ा नहीं, इसलिए हम थोड़ा चाबर की गैपिंग ले रहे हैं। यदि आपके पास एक्स्ट्रा कपड़ा है तो आप लुप को आपस में मिलाकर ही रखें, तभी डिज़ाइन का अच्छा लुक आएगा। इसी तरीके से जो हमने मार्क किया हुआ है उसी पर सिलाई रख के लगा लेनी है। बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से जल्दी से बनने वाली दोस्तों डिज़ाइन है। आप इसमें काम कर सकते हैं ये कि बीच सेंटर में गिठा मारने के बाद आप चाहें तो इसमें दोनों साइड मोती भी लगा सकते हैं। गिठा के दोनों साइड इधर उधर मोती जो बड़े मुँह की हों वो इस लुप में डाल सकते हैं। उससे आपकी ब्लाउज और सूट की आस्तीन की स्लीव की खूबसूरती और बढ़ जाएगी। जो भी समय लगता है लुप बनाने में लगता है ये, बाकी आस्तीन बनाते समय कोई समय नहीं लगेगा। और हमें सिलने के बाद दोस्तों देखिए लाइन के बगल से चार के मार्जिन से एक्स्ट्रा कपड़े को काट देना है, ठीक है। दोनों साइड हमें चाबर मार्जिन से काट लेना है। ये जितना आपको चौड़ाई इसकी रखनी है उतनी चौड़ाई मार्क कर लीजिए और बाकी एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर दीजिए। देखिए इस तरीके से इसके ऊपर फ्रिल लग जाएगी और फ्रिल के नीचे एक कपड़ा रख के लगाना पड़ेगा ताकि उसका जो मार्जिन दिखेगा उसको हम लोग पक्की लब बना देंगे, ठीक है। सबसे पहले आस्तीन पर इसको अटैच कर लेते हैं। ये हमारी आस्तीन है सीधी और इस तरीके से इसको रखना है। उल्टी साइड पेपर हिस्सा ऊपर रहेगा, आस्तीन हमारी सीधी रहेगी और जहाँ पर सिलाई लगी है उसी सिलाई पर हमें सिलाई लगाते हुए चलना है। बहुत ही कम समय में ये डिज़ाइन बन जाती है, आप भी ट्राई करें। सिंपल तरीका है, कोई ठीक है, इसको हम ओवरलॉक कर लेते हैं। देखिए हमने इंटरलॉक करके ऊपर एक सिलाई लगा दी है। अब इस फ्रिल को भी इसके ऊपर सिलाई कर दी है। अब हमें क्या करना है, नीचे जो फ्रिल के नीचे हमने कपड़ा लगा रखा है एक, ठीक है, तो इस तरीके से कपड़े को हमें ऊपर फोल्ड करना है ताकि फ्रिल का मार्जिन उस साइड ना दिखे। देखिए नीचे में जो कपड़ा एक इंच की पट्टी लगा रखी है, इस कपड़े को इसके ऊपर फोल्ड कर देना है। इस तरीके से हमारी फ्रिल पक्की लब हो जाएगी, तो इसमें कोई भी तागा या रेशा नहीं निकलेंगे और देखने में पीस अच्छा लगेगा। देखिए फ्रिल को हमें नीचे की ओर ही रखना है इस तरीके से, मार्जिन मार्जिन हम ऊपर की ओर नहीं रखेंगे। और ऊपर से एक चाबर की सिलाई लगा देंगे ताकि हमारा मार्जिन इसी में अटैच हो जाए। दोस्तों हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। बस इस सिलाई के बाद हमारा डिज़ाइन ये रेडी हो जाएगा। और बहुत ही आसान और सिंपल तरीके से एक आस्तीन का लुक आप चेंज कर सकते हैं, अपने चाहे ब्लाउज़ में बनाएं या फिर सूट में बनाएं। देखिए इस तरीके से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देना है और ये पेपर बहुत आसानी से निकल जाता है। ठीक है, इसी तरीके से देखिए कितना खूबसूरत और अच्छा पीस लग रहा है देखने में। इस पेपर को इस तरह से निकाल देना है, ठीक है। और कितनी प्यारी आस्तीन बन के आ गई है। दोस्तों यदि आप भी हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें और इस तरीके की सूट बनाकर अपने ब्लाउज और सूट में नई खूबसूरती ला सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।